Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज Dr. Ramesh Pokhriyal Nishank द्वारा webinar लिया गया था। उसमें सभी बच्चों को ये आशा थी कि इस webinar में अनाउंस कर दी जाएगी जेईई मेन की date और नीट 21 की date अनाउंस कर दी जाएगी, लेकिन इसमें ऐसा नहीं हुआ है। इसमें अभी तक जेईई मेन और नीट 21 की कोई एग्ज़ाम date अनाउंस नहीं की गई है। इसमें जो उनके मेन पॉइंट्स थे वो मैं आपको यहाँ बता देता हूँ। आ, उनका कहना था स्कूल खोलने को लेकर कि हमने सभी चीफ मिनिस्टर से बात की है इसके बारे में कि जिस जिस स्टेट में हालात ठीक होते हैं वो स्कूल खोल सकते हैं। तो अभी 17 स्टेट्स ने स्कूल खोले हैं और धीरे-धीरे जिस स्टेट्स में हालात ठीक होते जा रहे हैं वो स्कूलें ओपन करते रहेंगे। सीबीएसई के बोर्ड का सिलेबस को लेकर उन्होंने कहा है कि 30% सिलेबस रिड्यूस किया है, बाकी हम इस पर समय-समय पर और विचार कर रहे हैं कि आगे क्या होना चाहिए। नीट व जेईई एग्ज़ाम के बारे में उन्होंने कहा है कि इसके बारे में हम अभी चर्चा कर रहे हैं, लगातार कोशिश कर रहे हैं कि इसका किस प्रकार का सिलेबस हो, कैसे सिलेबस हो और एग्ज़ाम date आपको पहले अनाउंस कर दी जाएगी जिससे आप अपनी तैयारी कर सकें। कहने का मतलब यह है कि अभी तक कोई एग्ज़ाम date अनाउंस नहीं की गई है। जहाँ तक है, किसी स्टूडेंट ने यह कहा है कि इसको जून जुलाई तक एक्सटेंड कर देना चाहिए, तो उन्होंने कहा कि ऐसा तो संभव नहीं है, फिर भी हम इस पर विचार कर रहे हैं। तो यहाँ तक अभी यही हुआ है कि ये जो एग्ज़ाम date है नीट का वो हम 2 मई मान के चलते हैं और जेईई का जो एग्ज़ाम date है वो फरवरी में मान के चल रहे हैं फर्स्ट एग्ज़ाम का। तो उसके अनुसार जैसे भी होगा आगे समय के अनुसार परिस्थितियों को देखते हुए आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, यह है उनका कहना है। तो लास्ट में निष्कर्ष यही निकलता है कि अभी तक जेईई मेन और नीट की एग्ज़ाम date जो है वो 2 मई नीट की एग्ज़ाम है और फरवरी में जेईई मेन की एग्ज़ाम है। अभी तक का यही है, कोई नई date अभी अनाउंस नहीं हुई है। आगे पोस्टपोन को लेकर अभी कोई ऐसी चर्चा नहीं है। बाकी अपडेट जैसे जैसे मिलेगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। जैसे ही कोई इसके बारे में सूचना मिलेगी मैं वीडियो बनाकर आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नई जानकारी में, तब तक के लिए जय हिंद।